नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जनवरी 2023 में इकहत्तर हजार युवाओं को मिली सरकारी नौकरी। देश के इकहत्तर हजार युवाओं के लिए आज 20 जनवरी का दिन ढेरों खुशियां लेकर आया है। बता दें, ये वो तारीख है जब उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी तमन्नाओं में से एक पूरी हो रही है। उन्हें उनकी सालों की मेहनत का फल मिल रहा है। बता दें, आज साल 2023 का पहला रोजगार मेला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश भर में कुल इकहत्तर हजार युवाओं को सरकारी नौकरी की सौगात दी है। उन्हें नियुक्ति पत्र सौंपा है। PM Modi online video conferencing के जरिए इन हजारों युवाओं को जॉब लेटर दिए हैं। सरकारी नौकरी पाकर अब सरकारी कर्मचारी बन चुके इन युवाओं से पीएम मोदी ने कहा है कि ये 2023 का पहला रोजगार मेला है। इसके साथ नए साल की शुरुआत उज्जवल भविष्य की नई उम्मीदों के साथ हुई है। नौकरी पाने वाले सभी युवाओं और उनके परिवारों को बधाई। आने वाले दिनों में अभी और लाखों परिवारों को गवर्नमेंट जॉब मिलने वाली है। Jharkhand में गणतंत्र दिवस पर मौसम का मिजाज जाने। Jharkhand के मौसम में बदलाव आया है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अभी ठंड रहेगी। इक्कीस व बाईस जनवरी को राज्य में कहीं कहीं सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छा सकते हैं एवं मौसम शुष्क रहेगा। वहीं तेईस जनवरी को सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहेगा। चौबीस और पच्चीस जनवरी को कहीं कहीं आंशिक बादल छा सकते हैं और मौसम शुष्क रहेगा। वहीं 26 जनवरी को आंशिक बादल छा सकते हैं एवं मौसम शुष्क रहेगा। Jharkhand के पूर्व मंत्री एनोस एक्का की सजा बरकरार। Jharkhand के पूर्व मंत्री एनोस एक्का और उनकी पत्नी मेनन एक्का की सजा अदालत ने बरकरार रखी है। हाई कोर्ट से उनकी अपील याचिका खारिज हो गई। हाई कोर्ट के जस्टिस गौतम कुमार चौधरी की अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में उन्हें राहत देने से इनकार कर दिया है और निचली अदालत द्वारा दी गई सजा को बहाल रखा है। आपको बता दें कि पूर्व में मामले की सुनवाई पूरी होने के बाद अदालत ने अपना फैसला रिजर्व कर दिया था। Jharkhand के पूर्व मंत्री एनोस एक्का व पत्नी मेनन एक्का को हाई कोर्ट से झटका लगा है। हाई कोर्ट के जस्टिस गौतम कुमार चौधरी की अदालत ने इनकी अपील याचिका खारिज कर दी है। राहत देने से इनकार करते हुए अदालत ने निचली अदालत द्वारा दी गई सजा बरकरार रखी है। मिड डे मील योजना के तीन साल का आकांक्षण कार्य आज से शुरू। प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना का 2018-19 से 2020-21 तक वैधानिक आकांक्षण कार्य आज यानी 20 जनवरी शुक्रवार से शुरू हो गया है। जिला शिक्षा विभाग की ओर से इस संबंध में सभी प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी को निर्देश जारी कर दिया गया है। आकांक्षण कार्य 20 जनवरी से 4 मार्च तक अलग अलग प्रखंडों में किया जाएगा। बता दें, आकांक्षण स्थल क्षेत्र शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय धनबाद निर्धारित किया गया है। धनबाद के एक सौ सड़सठ विद्यालयों का आकांक्षण कार्य 1 से 4 फरवरी तक किया जाएगा। झरिया के 100 विद्यालयों का आकांक्षण कार्य 24 से 25 जनवरी तक, वहीं बलियापुर के एक सौ छियासठ विद्यालयों का 28 से 30 व 31 जनवरी को किया जाएगा।
धनबाद होकर चलेगी आसनसोल से मदार के बीच उर्स स्पेशल ट्रेन। राजस्थान जाने वाली ट्रेनों में लंबी वेटिंग लिस्ट है। पूरे महीने कंफर्म सीट मिलना मुश्किल है। ऐसे में अजमेर में आयोजित उर्स मेले में आने जाने वाले यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए रेलवे ने उर्स स्पेशल ट्रेन चलाने का ऐलान किया है। आसनसोल से मदार के बीच उर्स स्पेशल ट्रेन चलेगी। 28 जनवरी को मदार से आसनसोल और 29 जनवरी को देर रात आसनसोल से मदार के बीच स्पेशल ट्रेन एक एक फेरा लगाएगी। ट्रेन में टिकटों की बुकिंग अभी शुरू नहीं हुई है, जल्द ही बुकिंग शुरू होगी। dumka में छह दरिंदों ने बिगाड़ी बच्ची की हालत। Jharkhand में dumka जिले के रामगढ़ प्रखंड में 14 जनवरी की रात छह दरिंदों ने मिलकर 14 साल की एक आदिवासी किशोरी के साथ सामूहिक दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया। हैरान करने वाली बात यह है कि इनमें से दो आरोपित नाबालिग हैं, जिन्हें पुलिस ने बाल सुधार गृह भेजा है, जबकि बाकी के तीन आरोपितों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। इनकी पहचान राष्ट्रपति किस्कू, जर्मन किस्कू, विनोद हेम्ब्रम के रूप में हुई है। एक आरोपी रफाएल टुडू अभी भी फरार है, उसकी तलाशी जारी है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश को मिली जमानत। Jharkhand सरकार की कृषि नीति के खिलाफ राजधानी Ranchi के कांके स्थित सुकुरहुट्टू में प्रदर्शन करने के एक मामले में बीजेपी के राज्यसभा सांसद सह प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश को बड़ी राहत मिली है। एमपी एमएलए कोर्ट के विशेष न्यायिक दंडाधिकारी अनामिका किस्कू की अदालत ने दीपक प्रकाश को जमानत की सुविधा प्रदान की है। गौरतलब है कि Hemant सरकार द्वारा किसानों को धान खरीदी का भुगतान नहीं करने तथा सरकार की कृषि नीति के खिलाफ कांके के सुकुरहुट्टू में प्रदर्शन किया था। दीपक प्रकाश ने इसे साजिशन दर्ज कराया गया मामला बताया है। रामगढ़ उपचुनाव बीजेपी के लिए नाक की लड़ाई। Jharkhand के रामगढ़ में रण क्षेत्र तैयार हो चुका है। यहां होने वाले उपचुनाव के लिए 27 फरवरी को वोटिंग होगी, वहीं 2 मार्च को नतीजे आएंगे। बता दें, महागठबंधन जहां एक और जीत के प्रति आश्वस्त है, वहीं एनडीए के लिए रामगढ़ उपचुनाव नाक की लड़ाई है। खासतौर पर यहां बीजेपी के दो दिग्गजों की प्रतिष्ठा दांव पर लगी है। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव एक तरफ से Jharkhand बीजेपी के अध्यक्ष दीपक प्रकाश और बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी का नेतृत्व परीक्षण भी होगा। रामगढ़ में एनडीए प्रत्याशी को जीत दिलाना इन दो नेताओं के लिए परीक्षा और चुनौती इसलिए है क्योंकि 2019 में बीजेपी Jharkhand की सत्ता से बाहर हुई ही है। धनबाद में प्रेमी के घर तीन दिन से धरने पर बैठी लड़की, चार साल से रिलेशनशिप के बाद लड़की को प्यार में धोखा मिला है। बता दें, प्रेमी शादी के वादे से मुकर गया है। परेशान लड़की अब बीते तीन दिन से प्रेमी के घर के बाहर धरने पर बैठी है, दरवाजा बंद है। लड़की जिद पर अड़ी है कि शादी करूंगी तो उसी से। वो चाहती है कि प्रेमी आकर एक बार उससे बात कर ले, लेकिन बता दें कि प्रेमी फरार है। मामला Jharkhand के धनबाद का है। प्यार में धोखा खाई लड़की धनबाद के राजगंज स्थित महेशपुर गांव में प्रेमी उत्तम के घर के दरवाजे पर अपनी दादी और कुछ रिश्तेदारों के साथ पैंसठ घंटे से धरना दे रही है।
Jharkhand में नक्सलियों के खिलाफ नए सिरे से घोषित होगा इनाम। Jharkhand में नक्सलियों के खिलाफ इनाम की राशि घोषित किया जाएगा। इसको लेकर पुलिस मुख्यालय ने 114 नक्सलियों के नाम की सूची गृह विभाग को भेजा है, जिसमें छिहत्तर नए नक्सलियों के नाम शामिल हैं। बता दें, Jharkhand में नक्सलियों के खिलाफ सख्त अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के बीच अब नक्सली संगठनों पर नकेल कसने को लेकर कुख्यात नक्सलियों पर नए सिरे से इनाम घोषित किया जाएगा। इसको लेकर पुलिस मुख्यालय ने 114 नक्सलियों के नाम की सूची गृह विभाग को भेजा है। इसमें से छिहत्तर नए नक्सलियों का नाम जोड़ा गया है। Ranchi के अपार्टमेंट के आउट हाउस में आग से जिंदा जला युवक। बरियातू थाना क्षेत्र स्थित कृष्णा अपार्टमेंट के आउट हाउस में गुरुवार देर रात आग लगने से एक युवक जिंदा जल गया है, जबकि दूसरी की हालात गंभीर है। इस आगलगी में आउट हाउस में मौजूद दामोदर लोहरा नामक युवक जिंदा जल गया। दामोदर लोहरा सोना हातू का रहने वाला था, वहीं रातू का रहने वाला अमर तिग्गा नामक युवक की स्थिति गंभीर है। आउट हाउस में आग कैसे लगी है इसका पता अभी नहीं चल पाया है। पुलिस इसकी जांच कर रही है। पुलिस ने बताया है कि एफएसएल की टीम ने भी जांच की है। रामगढ़ में ममता देवी के देवर अमित ने कांग्रेस टिकट के लिए पेश की दावेदारी। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव की तारीख के ऐलान होने के बाद रामगढ़ में राजनीतिक सरगर्मी तेज हो गई है। कांग्रेस पार्टी की तरफ से चुनाव लड़ने की चाहत रखने वालों की सक्रियता बढ़ती ही जा रही है। बता दें, एक तरफ पूर्व विधायक ममता देवी के पति बजरंग महतो टिकट लेने की होड़ पर खड़े हैं, वहीं दूसरी तरफ गुरुवार को पूर्व विधायक ममता देवी के देवर अमित महतो ने भी कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के सामने अपनी दावेदारी पेश की है। साथ ही अमित महतो ने प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे सहित विधायक दल के नेता आलमगीर आलम को भी अपनी दावेदारी को लेकर आवेदन दिया है। गढ़वा में इकसठ हजार पाँच सौ सत्ताईस विद्यार्थियों को निःशुल्क दिए गए जाति प्रमाण पत्र। गढ़वा जिले के कुल इकसठ हजार पाँच सौ सत्ताईस विद्यार्थियों को निःशुल्क जाति प्रमाण पत्र उपलब्ध कराया गया है। सरकार के निर्देश पर सभी सरकारी स्कूलों में कैंप लगाकर विद्यार्थियों को प्रमाण पत्र दिए गए। बता दें, मई 2022 से अब तक कुल नब्बे हज़ार दो सौ पंचानवे आवेदन ऑनलाइन प्राप्त किए गए, जिसमें से इकसठ हज़ार पाँच सौ सत्ताईस विद्यार्थियों को प्रमाण पत्र दिया गया। इसकी जानकारी डीसी रमेश घोलप ने दी है। रमेश घोलप ने बताया है कि सरकारी स्कूल में क्लास एक से बारह तक के विद्यार्थियों को अभियान चलाकर जाति प्रमाण पत्र लेने का काम किया जा रहा है। पदाधिकारी क्षेत्र भ्रमण कर लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं। धन्यवाद।